आज मैं आपके लिए लेके आई एक प्रेक्पास्ट रेसिपी है बहुत इसी एंड क्विक है आपके बना सकते हो अपने बच्चे को डिफिन बॉक्त में भी दे सकते हो और यम्मी एंड टेस्टी भी है इसमें मैंने थोड़ा सा टेस्ट दिया है दो टाइप पे मसाले बनाऊंगी और नौर्मल मसाला उत्पम भी बनाऊंगी अब कौन सा भी ट्राइ कर सकते हो यहां पे मैंने उत्पम सूची के बनाया है आप चागू तो इटली और डोसा के बैटर से भी बना सकते हो तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आये तो प्लीज मेरी वीडिय पिलेगी और इसमें फुल ओफ एजिटेबल्स हम डालेंगे जितने आपके पास है आप डाल सकते हो तो यहां पर मैंने एक कटोरी सूजी ली है और एक कटोरी गहिर का दही लिया है उसको भीगो के मैंने रख लिया था 15 मिनिट्स मेन्वाइल मैंने यहां पर वेजटेबल कुप कर लिये हैं जो चॉप करके रखना था वो भी वेजटेबल्स जो चाहो आप वेजटेबल्स डाल सकते हो यहां पर मैंने बीटरूट अवोइड किया है क्योंकि मुझे नेचरल कलर चाहिए था इसलिए अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो osta,他 यहां पे सब मिक्स करके भी बनाएंगे कि दोपिंग मि बनाएंगे उसके लिए हमे जो टौपिंग प्रिमारे करना है वो हम प्रिपेर करेंगे सव यहां पे मैंने वन कत टोरी जितना सूझी लिया और यह सब मैने जो भी वेजटेबल्स लिया है वो के वनकत रहान सारे वेजटेबल्स लेके इसके अंदर हम पीन चॉप सॉल्ट डालेंगे ताकि हमारे जो मसाले हैं वो अच्छे से हो जाएगा सो मेक्शोर करो कि सॉल्ट तभी डालना जब आपको उत्पम प्रिपेर करना है आपने गैस चड़ा दिया है तभी डालना नहीं तो उसका पानी निकलेगा सो यहां पर हम उत्पम सॉफ्ट बनाने के लिए यहां पर मैं इनो यूज कर रहे हूं अगर आप चाहते हो अवोइड करना तो बिल्कुल अवोइड कर सकते हूं लेकिन बहार के जैसे एक्टम से मस्त फ्लफी उत्पम बनेंगे तो वन कटोरी आपके पास सूजी है तो आप एक पैकेट नॉर्मल जो इनो आता है फ्लेवर नहीं लेना है वो डालना उसके ओपर थोड़ा सा पानी डालेंगे एक्टिव करने के लिए अच्छे से उसको मिक्स करना है ताकि हमारा जो भी बैटर है वो अच्छा हो जाएग करने के बाद आपको वेट बिल्कुल भी नहीं करना है आप देख सक्यों कितना फ्लॉफी हमारा बैटर बन चुका है पैस्ट ऑप्शन है आपको प्रेकफास के लिए फेलिंग फूल है तो यहां पर हम उत्तपम बना रहे हैं पहले मैं टॉपिंग वाला दिखा रहे हूं सो मैं यहां पे गी यूज़ करती हूं आप बटर गी ओल वाटेवर यू वांट आप लगा सकते हो तो हम यहां पे मेनी उत्तपम बना रहे हैं ताकि हम सब भी अच्छो से कर सके आप चाहो तो एक बड़ा भी बना सकते हो आपकी चॉइस है अगर आप बच्चों के लिए अच्छे सब बना सकते हो तो इली और डॉसा के बैटर से भी अपना सकते हो यहां पर हमने जो मिक्षर प्रिपैर करके रखा था वह मुस्के ओपर टॉप करेंगे और उसको अच्छे से जो हमारी स्पूल है वह स्लाइटली हम उसको प्रेस करेंगे ताकि हमारा जो टॉपि अच्छे से मिक्स हो जाएगा और इसके उपर हम पैरी पैरी मसाला डालेंगे ताकि हमारा जो उत्तप हम है वह पैरी पैरी फ्लिवर का बन जाएगा इसके साथ आपको कोई चट्मी या कुछ भी खाने के जरूरत नहीं हो कि आप ऐसे ही था सकते हो तो यहां पर मैं पैरी यहां पर मैं कवर करके फाइम मिनिट के लिए कुख करूंगी यह हम दूसरा मशाला बना रहे हैं तो मैंने यहां पर थोड़ा सा मननमक थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा रैड मिर्ची लिया है तो यह भी उत्तपम बहुत ही अच्छा और क्रिस्पी बनेगा और ट्राय करना मुझे जरूर बताना कॉमेंट में कि आपको कैसा लगा यह मेरी मोस्ट फेवरिट डिश है मैं वीकली फोर टाइम तो यह प्रेगफास में लेती ही लेती हूं तो बहुत हल्दी ऑप्शन है अगर आप चाहो तो यह फिलिंग फूल भी है और आप टीफिन बॉ कर रहे हूं सिर्फ के साथ सव कर रहे हूं आप चाहो तो सामबार और के सव कर सकते हो अभी दूसरा वेटर हमें बनाने के लिए जो भी हमने वेज़ेबल लिये थे वो उसके अंदर हम अच्छे से मिक्स करेंगे और आप देख सकते हो हमारा वेज़ेबल का प्रपोर्शन यहां ज़ी बहुत ही अच्छा है सेम पैन में हम यहां पर घी डाल रहे हैं आपको कौन सा भी वेरिशन चाहिए आप ठाए कर सकते हो जो हमने मसाला बनाया था वो हम डालेंगे उसके उपर अच्छा सा एक लेयर डालेंगे उत्पम का तो यहां पर मैं बड़ा सा इसका बन क्रिस्पी हो जाए और उसके ऊपर भी हम घी लगा देंगे तो देख सते हो कि इसका जो उत्तपम का टेक्ट्चर है वो नीचे से पक चुका है अब उसको फ्लिप करने के बाद हम उसको पांच मिनिट ले के लिए पकाएंगे आप देख सते हो बहुत ही फ्लॉफी और क्रिस् सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज गाइस चाहिए सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही मोर इंट्रस्टिंग वीडियो देखने के लिए और हैल्थी ऑप्शन देखने के लिए अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मुझे लाइक शेर और सब्सक्राइब जर के पीच को लाइक करना बिलकुल भी मत बूलना फॉलो देर और माइ इंस्टा पीच फीड राइट देर अन दे स्क्रीन बाइ गाइस